सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल टिप्स टू टॉप बाई शालनी को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख सकें और ये बिलकुल फ्री है अज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसा हेर पैक बताने वाली हूँ जो विंडर में आपके हेर को काफी स्मूध सिल्की और मतलब मैनेजबल बना देता है मैं संत्रे के छिल्के का यूज कर रही हूँ जिसको आप लोग बेस्टे समझ के फेक देते हैं उससे मैं ये हेर पैक बनाऊंगी और अपने हेर पे एपलाई करके दिखाऊंगी कि ये किस तरीके से वर्ग करता है और इसके फाइदे क्या-क्या है तो बिना लेक किये कर रही हूँ ये बाजार का है अगर आप घर का इस्तमाल करते हैं तो वह और भी ज्यादा अच्छा है इसके बाद मैं संत्रे के छिल्के को मिक्सर में ग्रैंड कर लोंगी अगर आप इसका एक स्मूध पेस्ट बना सकते हैं तो वह और ज्यादा बैटर होगा आप इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करके उसको और अच्छे से स्मूध पेस्ट बना लिजें इसके बाद जो ठर्ड इंग्रीडियन्ट है वो है कोकोनट ओइल इसको मैं इस मास्क में यूज करूंगी अब एक बोल में कर्ड संत्रे के छिल्के का पेस्ट और वन टेबल स्पून कोकोन अब इन तीनों इंग्रीडियन्ट को आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लिजे इसको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद ये पेस्ट कुछ इस तरीके का दिखेगा अब मैं अपने हेर में जो की इतने ड्राइ और फ्रीजी दिख रहे हैं ये मास्क एपलाए करूंगी इसको मैं हातों से ही एपलाए करूंगी ताकि मैं इसे रूट में अच्छी तरीके से लगा सकूँ मैंने इसमें संत्रे के छिलके का यूज किया है जिसमें anti oxidant पाया जाता है जो कि आपके hair fall को कम करता है इसके अलावा इसमें high amount of vitamin C और calcium होता है जो कि आपकी hair growth में help करता है और संत्रे के छिलके में anti inflammatory properties पाय जाती हैं जो कि आपके scalp को soothe करके उसे infection free बनाती है दही में high source of vitamin B5 and protein होता है जो कि हमारे hair loss को कम करता है और हमारे scalp को dender free बनाता है इसके अलावा मैंने इस hair mask में coconut oil यूज किया है coconut oil में vitamin E पाया जाता है जो कि हमारे hair breakage और split ends को कम करने में helpful माना जाता है इसके अलावा coconut oil hair growth में help करता है मैं इस hair mask को scalp से लेके tip तक अच्छी तरीके से apply कर लोगी एक बात का ध्यान रखे कि इस hair mask को apply करने से पहले आपने अपने hair में oiling ना की हो इसे आपको अपने धुले हुए hair में ही apply करना है ताकि इसका work आप अच्छी तरीके से अपने hair पे देख सके ये hair mask winter में और ज़्यादा important होता है क्योंकि winter में हमारे hair ज़्यादा dry हो जाते हैं और उसमें dandruff जैसी problem देखने को मिलती है इस hair mask को पूरे hair पे apply करने के बाद आप इसे एक clutcher की help से secure कर लीजिये और इसको कम से कम 30 minutes तक अपने hair पे लगा रहने दीजिये 30 minutes इस hair mask को अपने hair पे लगाने के बाद मैंने hair wash कर लिया है आप मेरे hair पे difference देख सकते हैं ये काफी smooth, silky और manageable लग रहे हैं हो friends ये वीडियो आपको पसंद आया होगा आप इस hair pack को try करके देखिए और मैंने जैसे इसके benefits बताए है ये बहुत अंच्छा work करता है इसको try करने के बाद आप मुझे comment करके जरूर बताएगा कि ये आपके ऊपर कैसा work किया और इसके अरावा अगर आप ये जानना चाहत है जानना क्योंकि एक store को अगर आप एक तरीके से carry करें तो वो उसके साथ नाइनसाफी है इसके अलावा आप इस video को कर सकते हैं अपने friends के शाथ share कर आप मेरे वीडियो को पहले बार देख रहे हैं तो इस channel को subscribe करना बिल्कूल ना भूलिए उसके बगल की bell icon को भी प्रेस क चला जाए और आप मेरे वीडियो को सबसे पहरे देख पाए तो मिलते हैं मेरे next video की साथ तब तक के लिए बाए बाए